नमास्ते दोस्तों, दुन्या में ऐसी कई जगाँ हैं जो किसी न किसी वज़ा से रहस्त में बनी हुई हैं। ऐसी एक जगा दच्छन अमेरिका में एंडीज परवत और प्रसांत महासागर के बीच इस तित देश चिली में है। दरसल यहां एक सुलसान आइलेंड है, जहां 900 से करीब रहस्त में मूर्तियां हैं, जिनके बनने के बारे में अनुमान तो बहुत लगाया जाते हैं। लेकिन असल में इन्हें क्यों बनाया गया था, अभी तक एक रहस्त बना हुआ है। दोस्तो इस आइलेंड का नाम है इस्टर आइलेंड और यहां बनी रास में मूर्तियों को मुई के नाम से जाना जाता है। यह मूर्तियां लगबख सव तन वजनी और 30 से 40 पित लंबी हैं। और सबसे खास बात यह है कि यह देखने में लगबख एक ही जैसी लगती है। ऐसा लगता है जैसे सभी को एक ही साचे में ढाला गया हो। दोस्तों कहते हैं कि पत्थर की यह मूर्तियां इतनी मजबूत हैं कि हथावड़े से ठोके जाने के बाजूत इन में छोटी मूर्टी खरुष की अलाम आए। इन्हें कोई खास नुश्कान नहीं पहुचता है। इन मूर्तियों को लेकर एक सवाल हमेशा बना हुआ है कि आखिर जब तक इस आइलेंड पर किसी इंसान के रहने के कोई सबूत नहीं मिले हैं तो यह मूर्तियां आए कैसे और वो भी एक दो नहीं बलकि सैगडों कुछ लोग का मानना है कि सैगडों साल पाले एडियंस इस आइलेंड पर आये थे और उन्होंने इस मूर्तियों का निर्माड किया था लेकिन वह इन्हें बीच में छोड़कर चले गए थे हालांकि यह सब कई सुनी बाते हैं जिसका कोई प्रमाड किसी के पास मौजूद नहीं है दोस्तों बता जाता है कि इन मूर्तियों को रापा पाना रापानुई के लिए मुश्किल हो गया बाना जाता है कि इसी वजह से वह इन मूर्तियों का काम अधूरा छोड़कर यहां से कहीं और चले गए तो दोस्तों आपको इन रहस्में मूर्तियों के बनने की वजह क्या लगती है क्या इन्हें रापानुई नामक लोगों आपको जो भी लगता हो कमेंट स्क्राइब करें और दोस्तों यह दि हमारे दुर्ण दिग जनकारी आपको अच्छी लेकर तो वीडियो को लाइक कमेंट साथ देर करें और ऐसे आपने यूट्य चैनल आरके रियल फाट को सब्स्क्राइब कर के आप पर सेटक दिगा जिस